जयपुर के श्याम नगर इलाके में sukhdev singh gogamedi की घर में घुसकर हत्या किए जाने की घटना को लेकर राजपूत समाज में भारी रोष है। मौके पर समाज के लोगों का तांता लगा है। राजपूत समाज के कई बड़े नेता परिवारजनों के साथ धरने पर बैठ गए हैं। लोग इस पूरे घटना को लेकर टकटकी लगाए हुए हैं कि आखिर हत्यारे कौन थे। इसी बीच उनके परिवार के सदस्यों के बारे में सोशल मीडिया पर भी जानकारी जुटाने की कोशिश की जा रही है। sukhdev singh gogamedi की मौत के बाद उनकी पत्नी के प्रति भी लोग सोशल मीडिया के जरिए सहानुभूति प्रकट कर रहे हैं। गोगामेड़ी की पत्नी शीला शेखावत हैं, जो राष्ट्रीय करणी सेना की महिला विंग की पदाधिकारी भी हैं। एक यूट्यूब इंटरव्यू में शीला ने ये बताने की कोशिश की कि sukhdev singh gogamedi राजपूत समाज के लिए क्या थे। शीला शेखावत ने इस इंटरव्यू में कहा था कि उन्हें सुखदेव सिंह पर गर्व है, क्योंकि वह राजपूत समाज के अलावा 36 कौम को साथ लेकर चल रहे हैं। साल 2020 में यूट्यूब चैनल को दिए इंटरव्यू में गोगामेड़ी की पत्नी शीला शेखावत ने भी यह बात मानी थी कि जिस तरह रैलियों में खुलकर वह बोलते हैं और अचानक गर्म हो जाते हैं, इस स्वभाव को उन्हें थोड़ा चेंज करना चाहिए। शीला शेखावत का कहना था कि समाज के लिए जिस तरह वह जुटे रहते थे और लड़ाइयाँ लड़ते थे, ऐसे में उनकी सुरक्षा के लिए उन्हें भी एक पत्नी के तौर डर लगता है। लेकिन इस बात पर गर्व भी था कि वो गरीबों और बहन बेटियों के लिए काम कर रहे थे। सुखदेव सिंह की पत्नी का कहना है कि सुखदेव गोगामेड़ी जहां बहन बेटियों की मदद के लिए जाने जाते थे, वहीं समाज के लोगों में शराब की बढ़ती आदत के वह खिलाफ थे। गोगामेड़ी की पत्नी ने बताया कि सुखदेव सिंह सहित उनकी घर में कोई भी शराब नहीं पीता है। वह राजपूत समाज के लोगों को इसी बात के लिए प्रेरित करते थे कि समाज के लोग शराब जैसी बुराई से दूर रहे। इसी तरह मृत्युभोज के खिलाफ भी सुखदेव सिंह लोगों को समझाते नजर आते थे।